हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neetika study point. और आज का हमारा टॉपिक है फैट या फिर जिसे वसा कहा जाता है। हमने अपनी पिछली वीडियो में जाना कि कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन क्या होते हैं। यहाँ पे दो वीडियो अलग से मैंने बनाया है, लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसे ज़रूर देखिए। आज हम जानेंगे वसा या फिर फैट क्या होते हैं। यदि हम बात करें फैट क्या होते हैं तो वह एक कार्बनिक यौगिक है जो कि ग्लिसरॉल और वसीय अम्ल के संयोग से बनते हैं। वसा जो होते हैं शरीर को ऊर्जा प्रदान करने वाले प्रमुख खाद्य पदार्थ होते हैं। कार्बोहाइड्रेट की तरह ही वसा जो होते हैं कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के यौगिक हैं, पर इनमें जो कार्बोहाइड्रेट की तुलना में जो ऑक्सीजन की मात्रा है वो कम होती है। यहाँ पे जो फैट है हमारा वो जल में या फिर पानी में नहीं घुलता, मतलब कि अघुलनशील है। लेकिन जो दूसरे कार्बनिक घोलक है जैसे कि यहाँ पे बेंजीन, ईथर, पेट्रोलियम, क्लोरोफॉर्म आदि में ये घुलनशील होता है। यदि हम बात करते हैं कि हमें वसा से कितनी ऊर्जा मिलती है तो एक ग्राम वसा के जो ऑक्सीकरण से हमें लगभग 9 कैलोरी ऊर्जा की यहाँ प्राप्ति होती है। हमने यहाँ पे देखा कि जो वसा है वो ग्लिसरॉल और वसा अम्ल के बने होते हैं। तो यहाँ पे जो वसा अम्ल होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, संतृप्त जिसे saturated कहा जाता है और दूसरा है असंतृप्त या फिर unsaturated. संतृप्त वसा सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में रहते हैं। इन्हें पिघलाने के लिए अलग से यहाँ पे हमें क्या गर्म करना पड़ेगा इन्हें। इसका एग्जाम्पल वनस्पति घी और यहाँ नारियल के तेल हो जाएंगे। असंतृप्त वसा पिघली अवस्था में रहते हैं और इसका एग्जाम्पल सरसों तेल, अखरोट का तेल, तिल का तेल, मूंगफली का तेल, ये सब इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे।
जाएंगे।
सामान्यतः एक वयस्क व्यक्ति को 20 से 30 प्रतिशत ऊर्जा की जो आवश्यकता है वो वसा से प्राप्त होनी चाहिए। मनुष्य के आहार में मक्खन और जो घी है जैसी ये सब संतृप्त वसा है, इनकी मात्रा कम होनी चाहिए, क्योंकि ये जो संतृप्त वसा है वो आसानी से कोलेस्ट्रॉल में परिवर्तित हो जाती हैं। इससे धमनी काठिन्य, उच्च रक्तचाप या फिर जिसे हाई ब्लड प्रेशर कहा जाता है और हार्ट से संबंधित यहाँ पे बीमारियाँ उत्पन्न हो सकती हैं।
है।
यदि हम बात करते हैं vsa ke prakar के बारे में तो यहाँ पे वसा को उनके सोर्स या फिर स्रोत के आधार पे दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है जंतु वसा और दूसरा है वनस्पति वसा। यदि हम बात करें जंतु वसा या फिर एनिमल फैट। तो ऐसे वसा जो कि हमें जंतुओं से प्राप्त हो वो जंतु वसा कहलाएगा। और दूसरा है यहाँ पे वनस्पति वसा। यदि हम बात करें वनस्पति वसा की तो ऐसी वसा या फिर फैट जो हमें वनस्पतियों से प्राप्त हो वो वनस्पति वसा कहलाता है। यदि हम एग्जाम्पल देखें इनका तो जंतु वसा में होगा दूध, पनीर, अंडा तथा मछली में जो पाया जाने वाला वसा है वो वनस्पति वसा सॉरी जंतु वसा के अंतर्गत आएगा। और यदि हम यहाँ पे वनस्पति वसा की बात करते हैं तो इसमें तेल, अखरोट, बादाम, मूंगफली, नारियल, सरसों, तिल, सूरजमुखी इत्यादि से जो हमें प्राप्त होता है वसा, जो कि वनस्पति है मुख्यतः, वे वनस्पति वसा के अंतर्गत यहाँ पे आएंगे। चलिए अब देखते हैं कि जो वसा का कार्य है वो क्या-क्या है। तो यहाँ पे वसा ठोस के रूप में शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है। मैंने यहाँ पे बताया कि जो वसा है उससे लगभग हमें 9 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है एक ग्राम वसा से। तो इसका पहला है शरीर को ऊर्जा प्रदान करना। सेकंड है यह त्वचा के नीचे जमा होकर शरीर के ताप को बाहर निकालने से रोकती है। तीसरा है यह खाद्य पदार्थों में स्वाद उत्पन्न करती है और आहार को रुचिकर बनाती है। मतलब कि यदि हम यहाँ पे खाना बनाते हैं तो जो फैट या वसा हम यूज करते हैं तो ये यहाँ पे हमारा स्वाद बढ़ाती है हमारे खाने को और जो खाना है उसे रुचिकर बनाती है। यह शरीर के विभिन्न अंगों को चोटों से बचाती है। देखिए वसा शरीर के जो त्वचा है उसके नीचे यहाँ पे वसीय ऊतकों या फिर फैटी फैटी टिश्यू के रूप में यहाँ पे जमा हो जाती है और एक गद्दी या फिर कुशन की तरह कार्य करती है, जिससे शरीर को जब चोट या फिर कुछ लगती है तो ये आंतरिक जो अंग है उसको ये बचाती है, सुरक्षा प्रदान करती है कुशन की तरह। यह protein के स्थान पर शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है। तो ये इसके वसा के कार्य हो गए। चलिए थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि जो तेल या फिर ऑयल है वो क्या होते हैं। हमने जान लिया फैट क्या है, पर हम यहाँ पे ऑयल भी यूज करते हैं अपने खाने में, वो क्या होते हैं। तो यहाँ पे सामान्यतः 20 डिग्री सेल्सियस ताप पर जो वसा होते हैं वो सामान्यतः यहाँ पे ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। पर यहाँ पे यदि 20 डिग्री सेल्सियस पर जो द्रव अवस्था में जो पाए जाएं जो वसा, वो तेल कहलाते हैं।
चलिए अब जानते हैं कि वसा के कौन-कौन से स्रोत हो सकते हैं। घी और तेल, वनस्पति घी, ताज़ा घी इसमें आएंगे। यहाँ पे बादाम, काजू, तिल, मूंगफली, खोया, मुर्गी का अंडा, मछली, मांस, लीवर, इसमें जो है वसा पर्याप्त मात्रा में, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। यहाँ पे अनाज, दाल, फल और जो सब्जियाँ हैं उसमें वसा की जो मात्रा है वो अत्यंत कम होती है। चलिए अब देखते हैं कि यदि हमारे शरीर में फैट की जो है वो कमी हो जाए या फिर फैट की अधिकता हो जाए तो उससे हमारे शरीर में क्या प्रभाव पड़ेगा। यहाँ पे यदि हम देखते हैं सबसे पहले कि कमी से क्या हो प्रभाव पड़ेगा मानव शरीर में, तो यहाँ पे वसा की कमी से त्वचा रूखी हो जाती है, वजन में कमी आने लगती है, साथ ही साथ शरीर का जो विकास है वो अवरुद्ध हो जाता है। और यदि वसा की अधिकता हो जाए बॉडी में तो शरीर यहाँ पे स्थूल हो जाता है, जो व्यक्ति है, इंसान है, वो यहाँ पे मोटापा रोग से ग्रसित हो जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे अन्य रोग जैसे हृदय संबंधित रोग, हाई ब्लड प्रेशर आदि इसके साथ यहाँ पे होने लगते हैं। तो यहाँ पे वसा की कमी या फिर अधिकता दोनों हमारे शरीर के लिए हानिकारक हो सकते हैं।
तो दोस्तों आज का वीडियो हमारा इतना ही वसा के बारे में। अब हम अपनी दूसरे जो वीडियो है उसमें मिनरल्स के बारे में और विटामिन्स के बारे में ज़रूर देखेंगे। मैं लिंक यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देते जाऊँगी, आप उसे चेक करते रहिए। यदि आपको ये अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मैं जब भी वीडियो बनाऊँ आप उसे देख पाएँ। Thank you for watching.